Hi guys, this is me Saurabh. So guys, आज की वीडियो मैं आप से बात करूँगा water retention के बारे में. But video स्टाट करने से वाले, I hope आपने मेरा चनल सब्सक्राइब कर लिया होगा. पर फिर भी अगर आपने मेरा चनल सब्सक्राइब नहीं कराया है, जिनका fat percent around 10 to 15 है. जिनको उतना fat percent होने के बाद भी उनके app शो नहीं होने. तो हो सकता है आपको water retention की problem हो. तो इस वीडियो में आपको कुछ tips बताऊँगा जिससे आपकी water retention की problem solve हो जाई. तो guys, problem को solve करने से पहले जानते हैं, problem होती ही क्यों है? Guys, सबसे पहली चीड जिसकी वरी से water retention हमारी body में होती है, वो है हमारा less water intake. Guys, हमारी body जो है, वो 70% water है. तो अगर आपको water intake आपके lifestyle में कम है, माल लो अगर जितना आपकी body की requirement है, उससे उसका 10% कमी water पीते हो. तो आपकी body 10% water reserve करने लग जाईगी. क्योंकि उससे बताएगी, आप हमेशा 60% water ही पी रहे हो. तो सबसे पहली problem जो है, वो है आपको less water intake. दूसरी problem जो आती है, वो है आपको sodium intake. आप पूरे दिन में कितना sodium consume करते हो, उस वज़े से भी आपकी body जादा water retain करने लग जाती है. थर्ड प्रग्लम हो सकती है, जिस वज़े से आपकी body water retain कर रही हो, वो है आपका carb intake. Guys, around 1 gram of carbohydrates को process करने के लिए around 3 ml of water चाहिए होता है. तो जिसका मतलब है कि आप पूरे दिन में अगर 300 grams carbohydrates consume कर रहे हो, तो उसको process करने के लिए आपकी body को around 900 ml water चाहिए. और last thing जो आपकी body में water retention की problem create कर सकती है, वो है kretain intake. अगर आप cutting कर रहे हो, या fat loss कर रहे हो, और उस time के अगर आप kretain ले रहे हो, तो guys, तब भी आपकी body में water retention की problem हो सकती है. प्रिकि kretain का जो सबसे पहला main role है, वो यह ही है कि आपकी body में water hold करता है, जिस वज़े से आप ज़्यादा lift कर पाते हो, तो आप जानते हैं इस problem को कैसे solve करें, इस problem को solve करने का simple सा तरीका है, जो मैंने अभी आपको problems बताई है, उनको हमें बस ठीट करने है, सबसे पहली problem थी आपका less water intake, तो less water intake को आपको सरी करने के लिए बस simple सा करना है, आपको पूरे दिन में ज़्यादा पानी पीना है, आपको around 3-4 liters of water daily consume करना है, इतना water consume करने से क्या होगा, कि आपकी body को धीरे धीरे पता लगेगा कि आप ज़्यादा पानी consume कर रहे हो, उसको ये बता लगेगा कि आपकी body कर पानी की कमी नहीं है, तो जो उसमें पानी hold किया होगा, वो दीरे देरे उसको flush out करतेगी urine से, next problem थी sodium intake, guys Indian खाने में हम इतने मसालों का use करते हैं, जिस वज़े से हमारा का पूरा sodium intake उदर से मिल जाते हैं, तो इस problem का solve करने का जो चीज आपको कर रही है, वो बड़ी simple है, आप अगर अलग से नमक का use करते हो, तो बस उसको बंद कर दो, तो इससे आपकी sodium की problem solve हो जाएंगा, next problem थी काव इंटेग, guys काबो हैड़ेट्स हमारा primary source है फ्यूल का, तो हम काबो हैड़ेट्स रिद्यूस नहीं कर सकते, बढ़ हम क्या कर सकते हैं, कि आप जो काबो हैड़ेट्स अपने consume कर रहे हो, वो आप morning से लेकर evening में 5 बिल तक consume करो, और उसके बाद जैसे ही शाम होती है, छे मेटे के बाद उसको reduce कर दो, तो इस से क्या होगा, काबो हैड़ेट्स शाम को reduce करने से, आपकी बादी ज्यादा water hold नहीं करेगी, और सुबे से लेकर शाम तक काबो हैड़ेट्स अपने काबो हैड़ेट्स कर रहे होंगे, वो आपका एनरजी में यूज हो जाएंगे, यह कुछ टिप्स हैं जो आपकी water retention की problem को solve कर सकते हैं, बट इन सब को करने से भी अगर आपकी water retention की problem solve ना हो, तो मैं आपको कुछ essential tips बता रहा हूँ, आपको यह देखना है कि अगर आप junk foods consume करें तो आपको बंद करने, क्योंकि junk food में हमारे को सारे carbohydrates, fat और sodium intake, एक सब कुछ ऐसी चीज़े मिलती हैं जिस वज़े से आपको water retention की problem हो सकती है, और next thing जो आपको करनी है वो है, आपको सोना और स्टीम लेना बंद करना है तो उस time के लिए, बहुत से लोगों को लगता है कि सोना और स्टीम लेने से उनकी water retention की problem solve हो जाती है, बाट गाइस ये एक short period के लिए होती है, जैसकि आप सोना और स्टीम लेते हो, उसके बाद आपको लगता है कि आपकी बॉड़ी से water reduce हो गया है, और वो हो भी जाता है, और उसके बाद क्या हो, कि जो लोग पानी कम पीते हैं, तो हमारी बॉड़ी में पानी की थाभी होने इस भी वज़े से, तो जो भी आप खाना खाऊँगे याप वाटरी फूर्स खाऊँगे जिसके बाद पानी होता है, तो आपकी बॉड़ी हर जगे से पानी होल्ड करने लग जाएगी, क्योंकि आपने अपनी बॉड़ी उसे वाटर को रिड्यूस कर दिया, तो उन लोगों को स्टीम और सौना अवोइड करने हैं, जो कम पानी पीते हैं, तो आए होब कई ये सारे टिप्स आपकी वाटरेटेंशन की बॉड़न सौल्व करने में हेल्प करेंगे, तो सी यो इन दे नेक्स वीडियो और बैस अव्लॉड़।